Hello my dear students, welcome back to Humanities classes. तो यहाँ पे हम बात करेंगे कुछ ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस की। ट्वेंटी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस मैं आपको यहाँ पे सॉल्व कराऊंगी, ठीक है। तो इस चैप्टर का नाम है दो ध्रुवीयता का अंत, ये हम हिंदी में सॉल्व करेंगे। तो फर्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, बर्लिन की दीवार कब बनी थी? तो बर्लिन वॉल के बारे में यहाँ पे पूछ रहा है। तो यहाँ पे जैसे जब जो सोवियत संघ था तो उस समय पे जो जर्मनी है वो दो हिस्सों में डिवाइड हो गया था, एक पूर्वी जर्मनी और एक पश्चिमी जर्मनी। तो उसके बीच में क्या है, एक वॉल बना दी गई थी और यहाँ पे ये पूरब यानी पूर्वी जो जर्मनी है और यहाँ पे ये पश्चिमी जो जर्मनी है, ठीक है। तो ये वाला जो एरिया है ये यहाँ पे सोवियत संघ के अंडर में आता था और ये जो है ये वेस्टर्न यूरोप का पार्ट था, ठीक है। तो यहाँ पे क्या है, इस वॉल को जो बनाया गया था तो ये बनाया गया था नाइनटीन सिक्सटी वन के समय पे, जब कोल्ड वॉर स्टार्ट होता है ना, मेन जो उसकी जो मिसाइल्स वगैरह लगा देता है, जैसे फर्स्ट वाला चैप्टर डिलीट हो गया है, लेकिन वहां पे जो क्यूबा में जो मिसाइल रखी जाती है उसके बाद फिर यहाँ पे लोगों का जो कोल्ड वॉर शुरू होता है तो वो नाइनटीन सिक्सटी वन से आप याद रख सकते हो, नाइनटीन सिक्सटी वन के समय पे इस वॉल को बनाया गया था, ठीक है। सेकंड क्वेश्चन देखेंगे, बर्लिन की दीवार कब गिराई गई थी? अब यहाँ पे क्या है, बनाई गई है और यहाँ पे क्या है, इसको गिराएंगे। तो ये जो गिरी थी तो ये गिरी थी नाइनटीन एटी नाइन में, ठीक है। तकरीबन अट्ठाईस सालों के बाद इसको गिराया जाता है। और ये कब गिराया जाता है, क्यों गिराया जाता है? क्योंकि यहाँ पे जो ये वॉल की वजह से इन लोगों की जो साम्यवादी और पूंजीवादी जो विचारधाराएं थी ना, तो इनको क्या है, अब यहाँ पे खत्म करने की बात की जाती है, तो इसको यहाँ से हटा दिया जाता है। और यहाँ पे जो पूर्वी जो एरिया होता है, जो सोवियत संघ का जो एरिया होता है, वो भी पूंजीवाद पूंजीवादी जो विचारधारा है उसको अपनाने के लिए हमें बात करते हैं, तो इसीलिए इस बैरियर को हटा दिया जाता है। तो हमारा आंसर हो जाएगा यहाँ पे nineteen eighty nine. Third question में मूव करेंगे। आ, बोल रहा है कम्युनिस्ट पार्टी ने सोवियत संघ में कितने वर्षों तक शासन किया था? जो कम्युनिस्ट पार्टी थी जो रशिया के अंदर, उसने कितने वर्षों तक यहाँ पे शासन किया था? तो ये किया था सत्तर वर्षों तक। उसके बाद फोर्थ क्वेश्चन है, सोवियत संघ के विघटन के बाद उसकी सुरक्षा परिषद की स्थायी सदस्यता किसे दी गई थी? अब देखो, सोवियत संघ तो बिखर गया है, टूट गया है, इसका विघटन हो चुका है। तो ये जो पंद्रह देशों का जो समूह था ना, ठीक है, तो किस तरीके से इसका विघटन होता है, तो इसकी जो सदस्यता है यानी इसका जो मुख्य जो कंट्री है, है ना, वो कौन होता है? वो होता है रूस यानी रशिया, ठीक है। तो इसको यहाँ पे क्या है, सुरक्षा परिषद क्या है आपका जो सिक्योरिटी काउंसिल जो आपका यू एन है ना, अंतरराष्ट्रीय जो संगठन है, तो वहां पे किसके पास सदस्यता है इस कंट्री की? तो यहाँ पे है रूस के पास है, ठीक है, वो एक परमानेंट मेंबर है वहां का। उसके बाद नाइनटीन नाइंटी वन के बाद कौन जो है वो कई प्रांतों में टूट जाता है, कौन सा कंट्री जो है इसमें से वो कई प्रांतों में टूट जाता है? तो ये होता है आपका युगोस्लेविया। तो युगोस्लेविया जो है ये नाइनटीन नाइंटी वन के बाद जो है कई प्रांतों में टूट जाता है, ठीक है।
जिसमें क्या है आपका बोस्निया होता है, हर्जेगोविना होता है, ठीक है, क्रोएशिया होता है, कुछ ऐसे प्रांत होते हैं जिसमें ये टूट जाता है यूगोस्लेविया। आगे बढ़ते हैं, सिक्स्थ क्वेश्चन देखेंगे, रूस की क्रांति कब हुई थी? तो रूस की क्रांति हुई थी उन्नीस सौ सत्रह। और सेवेंथ क्वेश्चन है, सोवियत संघ के खेमे में शामिल देश क्या कहलाए? जो सोवियत संघ का जो खेमा है ना, उसमें जितने भी देश थे, जो पंद्रह जो देश थे, उनको क्या बोला गया था? तो उनको बोला गया था दूसरी दुनिया। पहली दुनिया कौन सी थी? पहली दुनिया अमेरिका की थी, यानी यू एस ए की थी पहली दुनिया, इसलिए तो दो ध्रुवीयता बोला जाता है। यानी अगर हम पूरे वर्ल्ड को लें तो उसके दो ध्रुव होते हैं, जैसे ये हमारा अर्थ है, इसके दो ध्रुव हैं। तो पहला यहाँ पे जो है ये ये जो ध्रुव है, ये पूरब वाला, ये यहाँ पे क्या हो जाएगा आपका यू एस एस आर वाला है, और यहाँ पे जो पश्चिमी ध्रुव हो जाएगा यहाँ पे क्या है, ये अमेरिका है। तो इसीलिए पूरा जो वर्ल्ड है ना, ये दो ध्रुवों में डिवाइडेड। एट्थ क्वेश्चन देखेंगे, रूस की मुद्रा का नाम क्या था? तो रूस में यानी रशिया में कौन सी करेंसी चलती है, मुद्रा चलती है? तो यहाँ पे चलती है रूबल। ओके, उसके बाद नेक्स्ट है नाइन्थ क्वेश्चन, दो हज़ार एक में भारत और रूस के बीच कितने द्विपक्षीय समझौते होते हैं? तो कितने बायलेटरल जो एग्रीमेंट्स हैं ये साइन करते हैं, कितने समझौतों पे साइन करते हैं? तो ये होते हैं अस्सी समझौतों पे साइन करता है भारत और रूस। ठीक है, उसके बाद दसवां क्वेश्चन है, सोवियत संघ के विघटन के बाद सोवियत संघ के देशों ने डैश व्यवस्था को अपनाया। अब देखो यहाँ पे विघटन हो चुका है और विघटन का कारण ही क्या था कि भाई हमको साम्यवाद में नहीं रहना है, तो भाई इसको तो अपनाएंगे नहीं, तो इसीलिए क्या है यहाँ पे कौन सी व्यवस्था अपनाई जाती है? तो यहाँ पे पूंजीवाद, यानी एक तरीके से हम देखें तो बहुलक जो लोकतांत्रिक जो देश की जो शासन होता है, तो कहने का मतलब है कि यहाँ पे लोकतांत्रिक व्यवस्था जो है अपनाई जाती है, जो कि हमारे ऑप्शन में नहीं है, तो इसमें आंसर हो जाएगा हमारा इनमें से कोई नहीं। ठीक है, शॉक थेरेपी क्या है? देखो शॉक थेरेपी एक ट्रांजिशन है, एक चेंजमेंट जिसको हम बोल सकते हैं। क्या है ये चेंजमेंट कि कैसे साम्यवादी से पूंजीवादी में जाना है। तो जो ये बीच का रास्ता है ना, इनमें क्या डिफिकल्टी आती है, क्या परेशानियां आती हैं, तो उस परेशानी को हम शॉक थेरेपी बोलेंगे। यहाँ पे एक तरीके से एक थेरेपी दी जा रही है एक शॉक के माध्यम से, यानी यहाँ पे अब झटका इनको क्या लगा है, इनकी पूरी अर्थव्यवस्था, पूरा देश यहाँ पे बर्बाद हो जाता है, और फिर किस तरीके से दोबारा ये रिबिल्ड करेंगे अपने आप को, तो उसके लिए इस चीज को बोला जाता है। तो इसमें आंसर हो जाएगा हमारा डी, इनमें से कोई भी नहीं है, क्योंकि उस जो उन्होंने अपनाई थी, जो बाद में जो कैपिटलिस्ट यानी पूंजीवादी जो विचारधारा उसको अपनाते हैं, उसको अर्थव्यवस्था को अपनाते हैं, वो बाद में अपनाते हैं। उसके बाद इलेवेंथ क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा देश नाटो का सदस्य है? NATO, N A T O, जिसका फुल फॉर्म क्या है, नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन। तो यहाँ पे क्या है, इसमें जब ये बना था तब इसमें कितने देश थे, अब आज की डेट में कितने देश हैं, ये मुझे आप कमेंट बॉक्स में बताएंगे। कौन सा सदस्य नहीं है। अब देखो यहाँ पे रूस तो वैसे भी नहीं होगा, क्योंकि नाटो जो है वो एक अमेरिका का मिलिट्री ऑर्गेनाइजेशन है, तो इसमें तो इसका कोई मतलब ही नहीं है।
चीन भी नहीं होगा, भारत भी नहीं होगा, तो बचा क्या यहाँ पे ब्रिटेन, तो आंसर हो जाएगा हमारा डी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन में मूव करेंगे। ट्वेल्थ क्वेश्चन, अरब क्रांति की शुरुआत किस देश में हुई थी? अरब क्रांति, अरब स्प्रिंग बोलते हैं इसको, तो इसकी जो शुरुआत हुई थी वो हुई थी ट्यूनेशिया से। ठीक है, ये बहुत ही छोटा सा एक देश है, लेकिन अब क्या है जो अरब एरिया है वहां पे बहुत सारे जो क्रांतियां हैं वो किसी न किसी मुद्दे को लेके, चाहे उनकी अर्थव्यवस्था को लेके, चाहे वहाँ के सामाजिक स्थिति को लेके, मतलब बहुत सारे ऐसे कारण हो जाते हैं, बेरोजगारी है, शिक्षा का अभाव है, इन सब की वजह से तानाशाही है, भ्रष्टाचार है, ये सब जो मुद्दे होते हैं इसके खिलाफ वहाँ की जो पब्लिक है वो एक क्रांति वहाँ पे पैदा करती है, उसको अरब क्रांति का नाम दिया जाता है। इंग्लिश में उसको अरब स्प्रिंग बोलेंगे। तो यहाँ पे तानाशाही बिल्कुल थी, भ्रष्टाचार बिल्कुल था, बेरोजगारी और गरीबी भी थी, ठीक है, सरकार बिल्कुल ध्यान नहीं दे रही थी, तो इसीलिए हमारे जो कारण हो जाएंगे इसके वो बिल्कुल सही हो जाएगा डी, उपरोक्त सभी है इसके कारण। फोर्टीन क्वेश्चन देखेंगे, सोवियत संघ से सबसे पहले कौन सा देश अलग हुआ? तो इसका आंसर हो जाएगा अल्बेनिया। ये नाइनटीन सिक्सटी वन में सोवियत संघ से अलग हो गया था। फिफ्टीन क्वेश्चन बोल रहा है जर्मनी का एकीकरण कब हुआ? एकीकरण मतलब यूनिफिकेशन, कब ये जो इसका जो वॉल टूटी थी ना, तो उसके बाद ही यहाँ पे इसका यूनिफिकेशन हो जाता है, तो यहाँ पे आंसर आ जाएगा नाइनटीन नाइंटी। ठीक है, उसके बाद यहाँ पे सोवियत संघ के अंतिम राष्ट्रपति कौन थे? तो यहाँ पे अंतिम राष्ट्रपति थे मिखाइल गोर्बाचेव। उसके बाद तो फिर यहाँ पे क्या है जो इसका विघटन हो जाता है और रशिया के जो पहले स्वतंत्र राष्ट्रपति बनते हैं बोरिस येल्त्सिन होते हैं। तो यहाँ पे आखिरी यानी सोवियत संघ, जब तक ये सोवियत संघ था यानी यू एस एस आर था, तब तक इसके लास्ट जो राष्ट्रपति रहे हैं उनका नाम है मिखाइल गोर्बाचेव। इसका सेवनटीन क्वेश्चन को देखेंगे, स्वतंत्रता की घोषणा करने वाला पहला सोवियत गणराज्य कौन सा था? तो स्वतंत्रता की घोषणा करने वाला ये यहाँ पे आंसर आ जाएगा लिथुआनिया। ठीक है, अब यहाँ पे क्या है, मैंने आपको पहले बताया था, देखिए यहाँ पे ये सोवियत संघ में सबसे पहला देश अगर आता है तो यहाँ पे आप अल्बेनिया डालना। ये नाइनटीन सिक्सटी वन में अलग हो गया था इसे यू एस एस आर से यानी सोवियत संघ से। लेकिन अगर यहाँ पे बोल रहा है कि स्वतंत्रता की घोषणा करने वाला पहला सोवियत गणराज्य यानी सोवियत गणराज्य के अंडर में है, वो फिफ्टीन कंट्रीज के अंडर में है, ठीक है, तो यहाँ पे आ जाएगा आपका लिथुआनिया। ठीक है, तो ये इसके पंद्रह देशों में से अलग हुआ है और जो ये वाला है ये इससे मतलब ये पंद्रह देशों में शामिल नहीं है अल्बेनिया, अर्मेनिया है लेकिन अल्बेनिया नहीं है, ठीक है ना। उसके बाद नेक्स्ट पे मूव करेंगे, यहाँ पे एटीन क्वेश्चन देखेंगे, रूस के किन दो गणराज्य जो थे उनमें हिंसक अलगाववादी आंदोलन चले थे? तो यहाँ पे आ जाएगा चेचन्या और दागिस्तान। यहाँ पे जो है हिंसक अलगाववादी आंदोलन चले थे, मतलब बहुत ज्यादा हिंसा यहाँ पे फैल गई थी अलग होने के लिए। उसके बाद नाइनटीन नाइंटी वन के बाद जो है ये कितने प्रांतों में टूट जाता है, मतलब कौन सा ऐसा होता है, ये शायद रिपीट हो गया है, ये यूगोस्लेविया है, ये क्वेश्चन रिपीट है स्टूडेंट। तो यहाँ पे यूगोस्लेविया जो है ये कई प्रांतों में टूट जाता है, ठीक है। तो जैसे मैंने बोस्निया बताया था, हर्जेगोविना बताया था, ये सारे जो है इसके प्रांत हो जाते हैं, क्रोएशिया वगैरह। उसके बाद ट्वेंटी क्वेश्चन है लास्ट देखेंगे, निम्न में से कौन सा सोवियत संघ के विघटन का कारण नहीं पूछा है। आपको विशेष ध्यान देना है कि नहीं पूछा है, तो यहाँ पे देखना है कि नहीं मेंशन कर रखा है कि नहीं कर रखा है। तो यहाँ पे क्या है देखो, संस्थाओं की अंदरूनी कमजोरी, ये तो था यहाँ पे, है ना, प्रॉब्लम यहीं से शुरू हो जाती है। उसके बाद क्या क्या है, आवागमन की सुविधा, ये नहीं है, आवागमन में क्या प्रॉब्लम हो गई थी यहाँ पे, कुछ नहीं हुआ था, ठीक है। हथियारों की होड़ तो चली रही थी, रशिया तो आज भी करता है हथियारों की होड़। और साम्यवादी तानाशाही शासन, तो ये तीन कारण थे उसके विघटन होने के। लेकिन जो आवागमन की सुविधा है ना, ये इसका कोई विघटन का कारण नहीं था। तो हमारा आंसर हो जाएगा यहाँ पे बी, आवागमन की सुविधा। ठीक है स्टूडेंट्स, तो यहाँ पे क्या है आपके ये ट्वेंटी एमसीक्यूज होते हैं फिनिश। ऐसे ही हम सारे चैप्टर्स के जो एमसीक्यूज हैं उस पर जरूर नजर मारेंगे, आपके एग्जाम के पर्पज से बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको काफी काम आएंगे, ठीक है। तो यहाँ आप अपने परफॉर्मेंस को चेक कर सकते हैं, क्वेश्चंस लगाइए और आप देखिए कि आपके कितने क्वेश्चन सही बैठते हैं स्टूडेंट्स, ठीक है। तो मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।